गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हम हिंदी के प्रसिद्ध साहित्यकार डॉक्टर रांगेय राघव की कहानी गदल का वाचन कर रहे हैं। बाहर शोरगुल मचा, डोडी ने पुकारा, कौन है? कोई उत्तर नहीं मिला। आवाज़ आई, हत्यारिन, तुझे कत्ल कर दूँगा। स्त्री का स्वर आया, करके तो देख, तेरे कुनबे को डायन बन के न खा गई निपोते। डोडी बैठा न रह सका। बाहर आया, क्या करता है? क्या करता है निहाल? डोडी बढ़कर चिल्लाया, आखिर तेरी मैया है। मैया है? कहकर निहाल हट गया। अरे तू हाथ उठा के तो देख, स्त्री ने फुफकारा। कड़ी खाए, तेरी सींक पर बलियाँ चलवा दूँ। समझ रखियो, मत जान रखियो, हाँ तेरी आसर तो नहीं हूँ। भाभी डोडी ने कहा, क्या बकती है, होश में आ। वह आगे बढ़ा, उसने मुड़कर कहा, जाओ सब, तुम सब लोग जाओ। निहाल हट गया। उसके साथ ही सब लोग इधर उधर हो गए। डोडी निस्तब्ध छप्पर के नीचे लगा बरांडा पकड़े खड़ा रहा। स्त्री वहीं बिफरी हुई सी बैठी रही। उसकी आँखों में आग सी जल रही थी। उसने कहा, मैं जानती हूँ, निहाल में इतनी हिम्मत नहीं, यह सब तैने किया है देवर। हाँ गदल। डोडी ने धीरे से कहा, मैंने ही किया है। गदल सिमट गई। कहा, क्यों, तुझे क्या ज़रूरत थी? डोडी कह नहीं सका। वह ऊपर से नीचे तक झंझना उठा। पचास साल का वह लंबा खारी गुजर। उसकी मूछें खिचड़ी हो चुकी थी। छप्पर तक पहुँचा सा लगता था। उसके कंधे की चौड़ी हड्डियों पर अब दीवे का हल्का प्रकाश पड़ रहा था। उसके शरीर पर मोटी फतुई थी और उसकी धोती घुटनों के नीचे उतरने के पहले ही झूल देकर चुस्त सी ऊपर की ओर लौट जाती थी। उसका हाथ कर रहा था और वह इस समय निस्तब्ध खड़ा रहा। स्त्री उठी, वह लगभग पैंतालीस वर्षीय थी। उसका रंग गोरा होने पर भी आयु के धुंधलके में अब मैला सा दिखने लगा था। उसको देखकर लगता था कि वह फुर्तीली थी। जीवन भर कठोर मेहनत करने से उसकी गठन के ढीले पड़ने पर भी उसकी फुर्ती अभी तक मौजूद थी। तुझे शर्म नहीं आती गदल? डोडी ने पूछा। क्यों? शर्म क्यों आएगी? गदल ने पूछा। डोडी क्षण भर सकते में पड़ गया। भीतर से चौबारे से आवाज़ आई, शर्म क्यों आएगी इसे? शर्म तो उसे आए जिसकी आँखों में हया बची हो। निहाल डोडी चिल्लाया, तू चुप रह। फिर आवाज़ बंद हो गई। गदल ने कहा, मुझे क्यों बुलाया है तूने? डोडी ने इस बात का उत्तर नहीं दिया। पूछा, रोटी खाई है? नहीं, गदल ने कहा। खाती भी कब? कमबख्त रास्ते में मिले। खेत होकर लौट रही थी, रास्ते में अड़ने कंडे बीन करके लिए जा रही थी। डोडी ने पुकारा, निहाल, बहू से कह, अपनी सास को रोटी दे जाए।
भीतर से किसी स्त्री की ढीठ आवाज़ सुनाई थी अरे अब लोहारों की बैयर आई है, उन्हें क्या गरीब खारियों की रोटी भाएगी? कुछ स्त्रियों ने ठहाका लगाया। निहाल चिल्लाया, सुन ले परमेश्वरी, जग हंसाई हो रही है, खारियों की तो तूने नाक कटाकर छोड़ी। गुन्ना मरा तो पचपन बरस का था। गदल विधवा हो गई। गदल का बड़ा बेटा निहाल तीस बरस के पास पहुँच रहा था। उसकी बहू दुल्लो का बड़ा बेटा सात का, दूसरा चार का और तीसरी छोरी थी जो उसकी गोद में थी। निहाल से छोटी तरह ऊपर की दो बहनें थी चंपा और चमेली, जिनका क्रमशः है झाज और बिस्वारा गाँव में ब्याह हुआ था। आज उनकी गोदियों से उनके लाल उतरकर धूल में घुटरुवन चलने लगे थे। अंतिम पुत्र नारायण बाईस का था, जिसकी बहू दूसरे बच्चे की माँ होने वाली थी। ऐसी गदल इतना बड़ा परिवार छोड़कर चली गई थी और बत्तीस साल के एक लोहारे गुजर के यहाँ जा बैठी थी। डोडी गुन्ना का सगा भाई था। बहू थी, बच्चे भी हुए, सब मर गए, अपनी जगह अकेला रह गया। गुन्ना ने बड़ी बड़ी कही, पर वह फिर अकेला ही रहा। उसने ब्याह नहीं किया। गदल ही के चूल्हे पर खाता रहा, कमा कर लाता तो उसी को दे देता, उसी के बच्चों को अपना मानता, कभी उसने अलगाव नहीं किया। निहाल अपने चाचा पर जान देता था और फिर खारी गुजर अपने को लोहारों से ऊँचा समझते थे। गदल जिसके घर जा बैठी थी उसका पूरा कुनबा था। उसने गदल की उम्र नहीं देखी, यह देखा कि खारी औरत है, पड़ी रहेगी। चूल्हे पर दम फूंकने वाले की ज़रूरत भी थी। आज ही सवेरे गदल गई थी और शाम को उसके बेटे उसे फिर बांध लाए थे। उसके नए पति मौनी को अभी पता नहीं हुआ होगा। उसकी भाभी जो पाँव फैलाकर मटक मटक कर छाछ बिलोती थी, दुल्लो सुनेगी तो क्या कहेगी। गदल का मन विक्षोभ से भर उठा। आधी रात हो चली थी, गदल वहीं पड़ी थी। डोडी वहीं बैठा चिलम फूक रहा था। उस सन्नाटे में डोडी ने धीरे से कहा, गदल। क्या है? गदल ने हौले से कहा, तू चली गई ना? गदल बोली नहीं। डोडी ने फिर कहा, सब चले जाते हैं, एक दिन तेरी देवरानी चली गई, फिर एक एक करके तेरे भतीजे चले गए, भैया भी चला गया, पर तू जैसे गई वैसे तो कोई भी नहीं गया। जग हंसता है, जानती है? गदल ने बरबराया, जग हंसाई से मैं नहीं डरती देवर। जब चौदह की थी तब तेरा भैया मुझे गांव में देख गया था, तो उसके साथ तेल पिया लठ लेकर मुझे लेने आया था ना, तब मैं आई थी कि नहीं? तू सोचता होगा कि गदल की उम्र गई, अब उसे खसम की क्या ज़रूरत है, पर जानता है मैं क्यों गई? नहीं, तू तो बस यही सोचा करता होगा कि गदल गई।
अब पहले सा रोटियों का आराम नहीं रहा। बहुएँ नहीं करेंगी तेरी चाकरी देवर। तूने भाई से और मुझसे निभाई तो मैंने भी तुझे अपना ही समझा। बोल, झूठ कहती हूँ? नहीं गदल, मैंने कब कहा? बस यही बात है देवर, अब मेरा यहाँ कौन है? मेरा मर्द तो मर गया। जीते जी मैंने उसकी चाकरी की, उसके नाते उसके सब अपनों की चाकरी बजाई। पर जब मालिक ही न रहा तो काहे को हड़कंप उठाऊं? ये लड़के, ये बहुएं, मैं इनकी गुलामी नहीं करूँगी। पर क्या सब तेरी औलाद नहीं बावरी? बिल्ली तक अपने जायों के लिए सात घर उलटफेर करती, फिर तू तो मानुस है, तेरी माया ममता कहाँ चली गई? देवर, तेरी कहाँ चली गई थी जो तूने ब्याह न किया? मुझे तेरा सहारा था गदल। कायर भैया तेरा मरा, कारज किया बेटे ने, और फिर जब सब हो गया तब तू मुझे रखकर घर नहीं बसा सकता था। तूने मुझे पेट के लिए पराई ड्योढ़ी लंघवाई। चूल्हा मैं तो तब फूंकूं जब मेरा कोई अपना हो। ऐसी बांदी नहीं हूँ कि मेरी कोहनी बजे औरों की बिछिया झनके। मैं तो पेट तब भरूंगी जब पेट का मोल कर लूँगी, समझा देवर? तूने तो नहीं कहा तब, अब कुनबे की नाक पर चोट पड़ी तब सोचा। तब न सोचा जब तेरी गदल को बहुओं ने आंखें तरेर कर देखा। अरे कौन किसी की परवाह करता है? गदल डोडी ने भर्राए स्वर में कहा, मैं डरता था। भला क्यों तो? गदल मैं बुढ़ा हूँ, डरता था जग हंसेगा। बेटे सोचेंगे शायद चाचा का अम्मा से पहले से ही नाता था, तभी तो चाचा ने दूसरा ब्याह नहीं किया। गदल भैया की भी बदनामी होती न। अरे चल रहने दे, गदल ने उत्तर दिया। भैया का बड़ा ख्याल रहा तुझे। तू नहीं था कारज में उनके क्या? मेरे ससुर मरे थे तब तेरे भैया ने बिरादरी को जिमाकर ओटो से पानी छुलाया था अपने, और तुम सबने कितने बुलाए? तू भैया और दो बेटे। यही भैया है, यही बेटे हैं, पच्चीस आदमी बुलवाए कुल। क्यों आखिर? कह दिया लड़ाई में कानून है, पुलिस पच्चीस से ज़्यादा होते ही पकड़ ले जाएगी। डरपोक कहीं के, मैं नहीं रहती ऐसों के। हठात डोडी का स्वर बदला। मेरे रहते तू पराए मर्द के घर जा बैठेगी। हाँ अब के तो क्या है। वह उठकर बढ़ा। सौ बार कहूँ लाला, गदल बड़ी पड़ी बोली। डोडी बड़ा बड़ गदल ने फुफकारा। डोडी रुक गया। गदल देखती रही। डोडी जाकर बैठ गया। गदल देखती रही, फिर हंसी। कहा, तू मुझे करेगा, तुझमें हिम्मत कहाँ है देवर? मेरा नया मर्द है ना, मर्द है, इतनी सुन तो ले भला। मुझे लगता है तेरा भैया ही फिर मिल गया है मुझे। अरे कोई बैयर से घिघियाता है। डोडी देखता ही रह गया। रात गहरी हो गई। गदल ने लहंगे की परतें फैलाकर तन ढक लिया। डोडी ऊँघने लगा।